नमस्कार दोस्तों, आर्से इस डिये में आपका स्वागत है, आज हम लोग अध्यन करेंगे फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम इस नियम के अनुसार यदि बाएं हाथ के अंग्ठे तथा उसके पास वाली दोनों अंग्लियों को इस परकार फैलाया जाए कि तीनों एक दूसरे के लंबवत रहें, तब इस इस्थिती में यदि प्रथम अंग्ली चुम्बकी छेतर की दिशा को तथा बीच वाली अंग्ली परवाही धारा की दिशा को परदसित करें, तो अंठा चालक पर लगने वाला बल की दिशा को परदसित करेंगा जैसे इहां पर फिगर में जो है यह जो है इहां पर यह जो पर्थम अंगली है यह चुमब की छेतर की दिशा को बता रहा है और यह जो है दिरती जो है यह बिधु धारा की दिशा को बताता है और जो अंठा है वह यानि बल की दिशा को बताता है यह आपस में 90 डिगरी पर ह होते हैं एक दूसरे से 90 डिग्री पर होना चाहिए तो यह जो है फिलेमिंग का बाएं हाथ का नियम इसका फिगा रहिया और फिर इसका परिभासा तो फिलेमिंग के बाएं हाथ का नियम जो यहां पर दिया गया है